हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, आज के दिन जितने भी वीडियोस थे सारे वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। TRIDENT के रिसेंटली नंबर कैसे आए हैं वो भी वीडियो मिल जाएगा, राइट। उसी के साथ साथ StockMarket Classes इस चैनल के ऊपर भी जो वीडियो है उसको भी ज़रूर देख लेना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं एक कंपनी के नंबर्स के और एंड में आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि सोमवार के दिन, यस दोस्तों, सोमवार के दिन इस कंपनी को आप लोग जरूर रडार के ऊपर रख सकते हो। बहुत ही शानदार नंबर हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुके हैं, राइट। एंड कंपनी अगर देखा जाए तो फंडामेंटली स्ट्रांग भी है, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर कंपनी है। एंड अगेन इस कंपनी ने भी हम लोग को वही सीख दिखाई जो कि हम लोग को बीच में एशियन पेंट में देखने को मिला था और भी बाकी Stocks में देखने को मिला है। मतलब ज़बरदस्त गिरावट आई थी, समवेयर अराउंड 15-20% टूटा था, आज वो Stock टॉप पे है, राइट। उसी के साथ साथ इस कंपनी की अगर मैं बात करूँ, पाँच रुपये का डिविडेंड भी यहाँ पे रिकमेंड हो चुका है। सो वो हमारा कोई फोकस नहीं, पहले हम लोग देख लेते कंपनी के नंबर कैसे। तो ये क्वार्टर फोर, ये है क्वार्टर थ्री एंड अगेन ये क्वार्टर फोर। सो सबसे पहले आप लोग देख सकते हो प्रिंट ही वैसा है। आप ये डार्क अगर आप लोगों को लग रहा होगा कोई एरर है तो वही से हार्ड कॉपी अगर आप लोग प्रिंट निकालोगे तो ऐसे ही देखने को मिलेगा। कोई बात नहीं, हम लोग जो मेन फिगर है उसके ऊपर फोकस रखेंगे। सो आप देख सकते हैं एक लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ अप्रॉक्सीमेटली मैं बात कर रहा हूँ, ये है टोटल इनकम। पिछले क्वार्टर में लगभग था एक लाख पचपन हज़ार। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ या फिर राउंडेड फिगर पकड़ते वन एट्टी था यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ वन फिफ्टी फाइव एंड एक साल पहले तो सिर्फ वन फोर्टी टू। तो आप देख सकते हो दोस्तों इनकम इस वक्त का एक सौ अस्सी है, एक साल पहले वन फोर्टी टू हुआ करता था, पिछले क्वार्टर में वन फिफ्टी फाइव। तो टोटल इनकम ही वन एट्टी, मतलब गजब का क्वार्टरली भी जंप, ईयरली भी जंप। मतलब जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ ओपनिंग बैट्समैनशिप ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे दे चुकी है। अभी देख लेते हैं आगे एक्सपेंसेस का खेल कैसे रहेगा। सो खर्चे की बात करें तो एक सौ तीस का खर्चा है, जो लास्ट टाइम एक सौ तेरह था एंड उससे पहले एक सौ आठ था। सो ठीक है, एक सौ तीस मतलब खर्चा यहाँ पे बढ़ा, ये अच्छी बात नहीं होती है, बट बिजनेस जैसा ग्रोथ है तो खर्चे बढ़ते ही है। एंड एक इनलाइन खर्चा बढ़ना चाहिए, मतलब इनलाइन मतलब ऐसा दो सौ तीन सौ नहीं होना चाहिए, हंड्रेड के रेंज में ही है ना, चलो ठीक है। सो इनकम माइनस एक्सपेंडिचर करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, प्योर प्रॉफिट मिलेगा। तो प्रॉफिट कितना है दोस्तों, तो आप लोग खुद देख सकते हो यहाँ पे प्रॉफिट है फोर नाइन फोर, जो कि पिछले टाइम था फोर टू फोर एंड एक साल पहले की बात करें तो थ्री थ्री एट। तो आप लोग खुद देख सकते हैं फोर नाइन्टी फोर कंपेयर करो पिछले क्वार्टर से फोर टू फोर, अच्छा जंप है। एंड हमेशा हम लोगों का फोकस ईयर ऑन ईयर रहता है, जो कि थ्री थ्री एट से फोर नाइन फोर है। सो डेफिनेटली ज़बरदस्त जंप प्रॉफिट में भी नज़र यहाँ पे आ रही है। ये कौन सा प्रॉफिट है, before any adjustment, before any tax. So चलिए सब कुछ यहाँ पे एडजस्टमेंट हो जाने के बाद प्रॉफिट फॉर द पीरियड के ऊपर आ जाते हैं। सो वो कितना है, थ्री सेवेंटी टू, राइट, जो कि पिछले टाइम था 321 एंड एक साल पहले था मात्र 257। सो आप देख सकते हैं 372 बीट कर रहा है पिछले क्वार्टर को भी एंड एक साल वाले नंबर्स को भी, 257, 372, आप खुद देख सकते हो। सो कंपनी का बिजनेस अच्छा यहाँ पे चल रहा है एंड उसी का नतीजा क्या होगा, जो फाइनल नंबर रहेंगे ईपीएस भी हम लोगों को अच्छा ही ग्रो होते हुए देखने को मिलेगा। 19.26, लास्ट टाइम 16.65 था एंड एक साल पहले 13.31 था। सो जंप देखिए आप ही के आंखों के सामने कंपनी अच्छा ग्रो यहाँ पे कर रही है एंड क्वार्टर फोर के नंबर्स भी अच्छे दिखाए। सो इस कंपनी को तो हम लोग ये नहीं कह सकते कि बबल है, राइट, नंबर है तो हम कुछ बोल ही नहीं सकते, नंबरिंग खुद उन्होंने दिखाई। चलो ये तो हो गई बात स्टैंड अलोन नंबर्स की। कंसोलिडेटेड नंबर देख लेते, कोई बात नहीं, उसके साइड में ही है, आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा कंसोलिडेटेड नंबर, राइट, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, वैसे ही हम लोगों को परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाला है। एक काम कर लेते हैं, डायरेक्टली मुद्दे की ही बात कर लेते हैं। सो कितने का है प्रॉफिट यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं नीचे आ जाता हूँ, आपको यहाँ पे समझ में आएगा। So profit for the period, ठीक है, थोड़ा मैं साइड में आ जाता हूँ, ठीक है, आपको मिल जाएगा। ये है profit for the period. So कितना है, 379, ये इस वक्त का है। पिछले टाइम कितना था, 325 था एंड उससे पहले 264, 265, जैसे भी आप कहो, बट 380 हम लोग को इस वक्त देखने को मिल रहा है। पिछले क्वार्टर में 325, उससे पहले 264, हर पैमाने के ऊपर जंप है। एंड अगर आप ईपीएस भी चेक करोगे कंसोलिडेटेड का भी, तो आप देख सकते हैं 19 पॉइंट कितना है, 65 नजर आ रहा है, if I am not wrong, yes correct, 16.82 and 13.69। So याद रखिए दोस्तों, कंपनी का जो प्रॉफिट है क्वार्टरली भी एंड ईयरली भी दोनों हिसाब से ज़बरदस्त है। एंड सैटरडे के दिन, सैटरडे हाँ राइट, आज ही के दिन अगर हम लोग बात करें, आज, आज नहीं शायद से कल के दिन शायद से बाजार क्लोज हो जाने के बाद इनके नंबर्स यहाँ पे आए होंगे। सो ज़रूर आप लोग फोकस रख सकते हो। देखिए हमें कोई शॉर्ट टर्म में लेना देना है नहीं, मैं इतना ही कहना चाहूँगा अगर आपके पास ये कंपनी है, आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए, यस लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे इस कंपनी को यहाँ पे होल्ड करके चल सकते हो, कंटिन्यू चल सकते हो। लॉन्ग टर्म में होल्ड करोगे मतलब डेफिनेटली अप्स एंड डाउन्स आएंगे, तो डाउन के वक्त यहाँ पे भागना नहीं है, बहुत सारे लोग भाग जाते हैं, क्योंकि मैं आपको अभी प्रूफ भी दिखाऊंगा। पर उससे पहले थोड़ा सा शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखना 58.3, एक साल में कोई चेंजेस नहीं, कोई भी शेयर यहाँ पे प्रमोटर का गिरवी नहीं, ये भी एक एडवांटेज वाली बात है। रिमेनिंग 42% किसके पास है, तो 14 एंड हाफ हम कह सकते हैं फॉरेन इन्वेस्टर होल्ड कर रहे हैं। डीआईएस की बात कर लेते हैं, अभी थोड़ा रिफ्रेश कर लेता हूँ। डीआईएस लगभग 14.5% के आसपास एंड पब्लिक की अगर मैं बात करूँ तो बारह, साढ़े बारह परसेंट के आसपास। सो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी डिसेंट है। सो अभी हम लोग आ चुके हैं कंपनी के नंबर, बट पिछले चार क्वार्टर के साथ कंपेयर करने को आपको मिल जाएगा। ये इस वक्त के रेवेन्यू आप देख लेना, टावर आप लोगों को टॉप लेवल पे देखने को मिल रहा है। एक साल पहले ये यहाँ पे था, राइट, एंड पिछले क्वार्टर से भी टावर आप लोगों को जंप करते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि अभी हम लोगों ने डिटेल नंबर में देखा था। तो पिछले 1 2 3 4 ही क्वार्टर को उन्होंने बीट किया है। नेट प्रॉफिट की भी अगर हम लोग बात करें, सेम स्थिति देखने को मिल रही है।
379 है, पिछले टाइम 325 था, अभी मैंने आपको बताया, एंड उससे पहले 264। आप खुद देख सकते हो 131, 340, हर इसको बीट करके 380 टॉप लेवल पे ये कंपनी जाते हुए देखने को मिल रही है। कैसे बोले ये कंपनी बबल है? कंपनी ने बिजनेस करके दिखाया, कंपनी के सेल्स यहाँ पे हो रहे हैं, सो हम लोग जरूर कह सकते हैं कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा चल रहा है। एंड ईपीएस का भी RESULT आप देख सकते हो यहाँ पे, हर चीज़ को जितना भी आप लोग देखो एंड इसको कंपेयर करो, ये टॉप लेवल का ईपीएस हम लोग को देखने को मिल रहा है इस क्वार्टर में भी। सो, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं कि कंपनी ने जो बिजनेस किया है, कंपनी का चार्ट पैटर्न जो टॉप लेवल पे देखने को मिल रहा है उसमें कोई हवा नहीं भरी है। इन द केस मार्केट में कोई गिरावट आती है तो ये भी गिरेगा, बट यहाँ पे होने वाला कमबैक भी बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे होने वाला है। बात अगर हम लोग कंपनी के पिलर्स की कर रहे थे तो रिजर्व्स, रिजर्व्स नहीं, कंपनी के RESULT देख लिए, बहुत ही मजबूत पिलर है। कंपनी के बाकी प्रमोटर होल्डिंग के साथ साथ कंपनी के बाकी के ओवरऑल RESULT भी देख लिए, वो भी पिलर मजबूत है। अभी बैलेंस शीट कैसे है वो भी देख लेते हैं। साढ़े चार हज़ार, पाँच हज़ार, लगभग छः हज़ार करोड़ के रिजर्व्स है। कंपनी के ऊपर कर्जा, यस कर्जा है, बट कर्जा देखिए 2.23, 1.79, 1.25 करोड़ नीचे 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 जा रहा है, मतलब ये डेट फ्री भी कभी भी हो सकती है। शॉर्ट टर्म में 892 के आसपास कर्जा देखने को मिल रहा है, जो कि फ्लक्चुएट होता रहता है। कैश की बात कर लेते हैं, 55, 45, 57 सीआर का कैश देखने को मिल रहा है। सो ओवरऑल बैलेंस शीट भी हम लोग को कंपनी की ठीक ठाक यहाँ पे नजर आ रही है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें फोर्टीन मई को क्या इसकी स्थिति थी, सो 34% की डिलीवरीज देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो दोस्तों ओवरऑल अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सब कुछ देखने के बाद, तो यहाँ पे 1800 पे ये Stock हम लोग को देखने को मिल रहा है, 1880 पे, राइट। एंड अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को एक पॉइंट दिखा दूँ, छः महीने का चार्ट पैटर्न बहुत कुछ सीखने लायक है। ये देखिए, ये कंपनी यहाँ पे थी, एक अच्छी खबर आई थी, बहुत अच्छा तरीके से जंप आया था एंड उसके बाद ये Stock ज़बरदस्त क्रैश होता। ज़बरदस्त मतलब बहुत सारे लोगों ने कहा था सर वीडियो बना दीजिए, मेरा वीडियो भी आप लोगों को शायद से मिल जाएगा, जो कि लेट बनाया था थोड़ा मैंने, बट फिर भी बनाया था। कितना? साढ़े सोलह परसेंट, ये तो नॉर्मल रफली है, देखा जाए तो ये बीस परसेंट गिरा था। अगेन बीस परसेंट गिरने के बाद retail investor tata bye bye, right, निकल गए वो लोग डर के मारे। हमेशा वही कहानी रिपीट होती रहती है। आज ये Stock यहाँ पे है, कितना रिटर्न नीचे हिस्से से अगर मैं बात करूँ टॉप लेवल तक के रिटर्न्स की, तो कितना हो जाता है रफली बाईस तेईस परसेंट, पच्चीस परसेंट। ये देखिए मैं अगर एग्जैक्टली दिखा दूँ तो ये पच्चीस परसेंट को भी क्रॉस करेगा, राइट। चलो ये छोड़ दीजिए, आप लोगों ने यहाँ पे टॉप पे खरीदा होगा, टॉप से भी लेके अभी तक भी बात करें तो पाँच छः परसेंट तो हो ही जाता है। सो कहानी घूम फिर के वही आ जाती है जो मैं बार बार रिपीट करता हूँ। ये देखिए यहाँ पे बाई किया था, यहाँ पे नुकसान में लग रहा है ना, इतना सा भी होल्ड कर देते आज आप प्रॉफिट में थे, बट नहीं है, बहुत सारे लोग निकल गए और ये बार बार होता रहता है, आगे भी होने वाला है। तो इसलिए तो मैं ऐसे वीडियो बनाता हूँ कि कसम खा लो लॉस में मत बेचना। मार्केट में एंटर करते ही हम लोग निकलने की बात करते हैं, राइट। मार्केट में एंटर करने की आपकी थिंकिंग क्या होनी चाहिए, मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करूंगा। प्रॉपर्टी में कैसे पैसा लगाते हो, सोचते हो क्या प्रॉपर्टी चार हफ्तों में निकाल दूंगा या फिर चार साल के बाद निकाल दूंगा? नहीं, राइट। आप लोग आगे देने की भी बात करते हो, मेरे बच्चे इस प्रॉपर्टी को संभाल लेंगे करके। वैसे ही शेयर भी आपकी प्रॉपर्टी असेट है वो आपका, वैल्यू बढ़ती रहती है उसकी। सो यही चीज़ है, बेस्ट एग्जांपल है आपके सामने। एंड मैं बात किसकी करो, B K T, Balkrishna industries, Balkrishna tyres, आप लोगों ने सुना होगा, उसी Stock की बात कर रहा हूँ, जो कि आप लोग देख सकते हो क्या कमाल का ये रिकवरी है। ये बेस्ट लेसन है। यहाँ पे था Stock, यहाँ पे भाग गया, इसीलिए रिटेल इन्वेस्टर ने यहाँ पे खरीद लिया, Stock गिर गया तो रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे भाग गए एंड आज Stock यहाँ पे है। वॉरेन बफे जी कहते हैं उसका पूरा उल्टा करते हैं, यहाँ पे खरीद के बेचना होता है तो यहाँ पे खरीदते हैं एंड यहाँ पे डर के मारे निकल जाते हैं। सो अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, बालकृष्ण इंडस्ट्रीज ये जो टायर वाली कंपनी बहुत पुरानी कंपनी है, 2006 से ये काम यहाँ पे कर रही है। हाँ, वॉलेटाइल ज़रूर है, रिस्की है, बट येस कंपनी खराब नहीं है। सो आप लोग देख सकते हैं 1800 का ये Stock हम लोग को देखने को मिल रहा है। बालकृष्ण इंडस्ट्री नाम यहाँ पे मैं बार बार हाईलाइट कर रहा हूँ, लोगो भी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे bkt करके बहुत ही ज़्यादा फेमस है। सो मंडे के दिन देख लेते हैं इस कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे रहेगा। नंबर्स तो बहुत ही शानदार है, इंप्रेसिव है, क्वार्टरली भी अच्छा है, ईयरली भी अच्छा है, ईपीएस अच्छा है, प्रॉफिट अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, रेवेन्यू से लेके शेयर होल्डिंग पैटर्न से लेके बैलेंस शीट तक। सो इतना ही कहना चाहूँगा कि ये लॉन्ग टर्म वालों के लिए ये कंपनी बनी हुई है, शॉर्ट टर्म में ये झटके देती रहेगी, अगेन 10-15% गिर जाएगी, आप लोग डर जाओगे, वापस 20-25% वो भागना शुरू कर देगी। सो एक ही कहना चाहूँगा, सोमवार के दिन इस कंपनी की ओर जरूर फोकस रखना। हमें सिर्फ देखना है कि बाजार इसके नंबर्स को कैसे रिएक्ट करता है, राइट। हमारा कोई टारगेट नहीं यहाँ पे इंट्राडे ट्रेडिंग बिडिंग करने से रिलेटेड, सिर्फ हमें इसके ऊपर नजर रखनी है। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों बालकृष्ण इंडस्ट्रीज bkt इस टायर से रिलेटेड वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।